आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे cgpsc प्रीलिम्स 2017 में छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से पूछे गए 50 प्रश्नों पर। इससे पहले हम लोगों ने cgpsc प्रीलिम्स 2020, 2019 और 2018 के प्रीलिम्स एग्जाम में छत्तीसगढ़ से पूछे गए 50 प्रश्नों पर विस्तार से चर्चा किया हुआ है। आप लोग उन वीडियोस को भी जरूर से देखिएगा। तो यहाँ पर मतलब कि cgpsc प्रीलिम्स 2017 में छत्तीसगढ़ से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे ना, टोटल 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें छत्तीसगढ़ का जो करंट अफेयर है, आर्थिक सर्वेक्षण है, वो भी शामिल है। वो उस समय का है, अभी के हिसाब से वो आपके काम नहीं आएगा। लेकिन किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब कि आर्थिक सर्वेक्षण, करंट अफेयर से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो चीज आप लोगों को समझ में आएगा। तो आप लोग वीडियो को आखिर तक देखिएगा और आखिर में बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है पंचायती राज से क्वेश्चन है। तो पंचायती राज से काफी सारे क्वेश्चन अब बन रहे हैं, तो इसको आप लोग ध्यानपूर्वक सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। आप लोग ना मेरे आंसर बताने के पहले अपना आंसर बताने की कोशिश करिएगा। आप चाहे तो कमेंट बॉक्स में आंसर बता सकते हैं या फिर अपने किसी कागज में आंसर नोट कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया है, यदि पंचायत चुनाव में मतदान के पूर्व किसी प्रत्याशी की मृत्यु हो जाए तो क्या होगा। तो एक कंडीशन दे रहा है कि अगर पंचायत चुनाव में, पंचायत चुनाव की घोषणा हो चुकी है, प्रत्याशियों ने नामांकन भर दिया है, तो यदि पंचायत चुनाव में मतदान के पूर्व किसी प्रत्याशी की मृत्यु हो जाएगी तो क्या होगा। तो ऑप्शन दिया हुआ है, मतदान स्थगित हो जाएगा, मतदान स्थगित नहीं होगा, यदि केवल एक अभ्यर्थी शेष रहे तो मतदान स्थगित हो जाएगा। चौथा दिया है, यदि एक से अधिक अभ्यर्थी शेष रहें तो मतदान स्थगित नहीं होगा। तो यहां पर क्या होगा ये पूछा गया है ना। तो दो चीजें हो सकती है, दो चीजें हो सकती है, क्या क्या। एक तो यदि केवल एक अभ्यर्थी शेष रहे तो मतदान स्थगित हो जाएगा। मान लो कि दो व्यक्ति चुनाव में खड़े थे प्रत्याशी के रूप में, एक की डेथ हो गई, अब एक ही बचा है, तो ऐसे कंडीशन में मतदान स्थगित हो जाएगा। दूसरा ये हो सकता है कि यदि एक से अधिक अभ्यर्थी शेष रहें तो मतदान स्थगित नहीं होगा। मान लो चार प्रत्याशी थे, उनमें से एक मर गया तो तीन बच गए, तो ऐसी स्थिति में मतदान हो सकता है। तो ध्यान रखना, इसका आंसर होगा तीन और चार, जो cgpsc ने भी इसको आंसर लिया है, ध्यान रखेंगे। मस्त ये कंडीशन जो है हो सकता है। तो तीन और चार इसका आंसर होगा, तीन और चार मतलब ये जो स है ये आपका उत्तर होगा तीन चार।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा हाँ, एक चीज और मैं बताना चाहूंगा कि जो cgpsc 2017 है और उसके पहले पांच ऑप्शन दिए जाते थे, लेकिन 2018 से एक ऑप्शन घटा दिया गया और अब जो है चार ऑप्शन होते हैं, ए बी सी डी। ध्यान रखेंगे इस चीज को, पहले ई भी होता था। अगला क्वेश्चन है, ये भी जो है पंचायत चुनाव से संबंधित है। तो दिया है पंचायत चुनाव के विषय में सही क्या है, पंचायत चुनाव के विषय में सही क्या है ये आपको बताना है। तो हम लोग पढ़ते जाते हैं, पहले पढ़ लेते हैं, आप लोग भी ध्यानपूर्वक पढ़िएगा और आंसर देने की कोशिश करिएगा। मैं आपको एक बार कूट दिखा देता हूं। तो कूट कुछ इस तरह का है, तो आप लोग जो है कूट के हिसाब से भी आंसर दे सकते हैं। तो देख लेते हैं भाई, एक जिला निर्वाचन अधिकारी होता है। अगर हम बात करें पहले वाले कथन की तो ये बिल्कुल सही है, एक जिला निर्वाचन अधिकारी होता है जो कि कलेक्टर होता है। दूसरा दिया है एक या अधिक रिटर्निंग अधिकारी होते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है, एक या उससे अधिक रिटर्निंग अधिकारी होते हैं। अगला दिया हुआ है रिटर्निंग अधिकारी की नियुक्ति राज्य निर्वाचन आयोग करता है, तो ये भी सही कथन है, मतलब कि ये भी सही है, जो रिटर्निंग अधिकारी होगा उसकी नियुक्ति राज्य निर्वाचन आयोग करता है। उसके बाद अगला दिया हुआ है रिटर्निंग अधिकारी की नियुक्ति आयोग की सहमति से जिला निर्वाचन अधिकारी कर सकता है। मतलब मान लो कि जो राज्य निर्वाचन आयोग है उसकी सहमति से जिला निर्वाचन अधिकारी, मतलब ये जो जिला निर्वाचन अधिकारी है ना, जो कलेक्टर होता है, तो वो जो है राज्य निर्वाचन आयोग की सहमति से रिटर्निंग अधिकारी की नियुक्ति कर सकता है, तो ये भी बिल्कुल सही कथन है। अगला दिया है नायब तहसीलदार जनपद पंचायत के लिए रिटर्निंग अधिकारी हो सकता है। ध्यान रखना, जरूरी नहीं है कि नायब तहसीलदार ही जनपद पंचायत के लिए रिटर्निंग अधिकारी हो, आ, कोई और भी हो सकता है, क्योंकि यहां बोल रहा है ना हो सकता है, तो ये बिल्कुल सही है। नायब तहसीलदार जो है जनपद पंचायत के लिए रिटर्निंग अधिकारी हो सकता है। अगला दिया है नायब तहसीलदार ग्राम पंचायत के लिए रिटर्निंग अधिकारी हो सकता है, तो इसको भी जो है cgpsc ने सही लिया है। उस पर दिया है नायब तहसीलदार जिला पंचायत के लिए रिटर्निंग अधिकारी हो सकता है, तो ये गलत है। देखो जो नायब तहसीलदार है वो जो है तहसील स्तर का होता है ना नायब तहसीलदार, तो वो जिले का नेतृत्व नहीं कर सकता, तो ये वाला गलत है। उसके बाद दिया है जिला निर्वाचन अधिकारी एकमात्र रिटर्निंग अधिकारी होता है। अब यहां देखिएगा, हम लोगों ने जो यहां पर दिया है कि एक, ये जो दूसरा कथन है एक या अधिक रिटर्निंग अधिकारी होता है, जब ये कथन सही हो रहा है तो ये तो भाई गलत होगा ही होगा। जिला निर्वाचन अधिकारी एकमात्र रिटर्निंग अधिकारी होता है, नहीं, एक से अधिक रिटर्निंग अधिकारी होते हैं।
तो यहाँ पर आपका जो आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब एक एक दो तीन चार पाँच छः ये जो है सही है। तो कूट के हिसाब से आंसर देखें तो ये आपका सही होगा अ, एक दो तीन चार पाँच छः। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कुरुख बोली कौन बोलते हैं? भाई काफी बार पूछा गया है घुमा फिरा करके, कुरुख बोली किसके द्वारा बोला जाता है? तो उरांव जनजाति के द्वारा कुरुख बोली बोला जाता है, कुरुख बोली जो कि द्रविड़ भाषा परिवार का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन है, माटी त्योहार किस संभाग की जनजातियां मनाती है? माटी त्योहार ये जो है मुरिया जनजाति द्वारा प्रमुखता से मनाया जाता है, मुरिया जनजाति। गोंड भी आप आंसर में ले सकते हैं, अगर दोनों में से अगर गोंड है तो आप गोंड ले सकते हो, मुरिया है तो मुरिया ले सकते हो, और दोनों तो एक साथ नहीं होंगे, उससे जो वो विलोपित हो सकता है। तो माटी त्योहार किस संभाग की जनजातियां मनाती है? भाई मुरिया गोंड मनाते हैं, मतलब कि बस्तर संभाग में इसको मनाया जाता है। ये ना चैत्र मास में मनाया जाता है माटी त्योहार। अगला क्वेश्चन दिया है, भरथरी गायन की प्रसिद्ध गायिका कौन है? भरथरी गायन की प्रसिद्ध गायिका कौन है? इसको ध्यान मत देना, गलती से आ गया। तो भरथरी गायन की प्रसिद्ध गायिका हैं श्रीमती सूरजबाई खांडे, ये जो है भरथरी गाय भरथरी गायिका है। तीजन बाई पंडवानी गायिका है, रितु वर्मा भी पंडवानी गायिका है, अलका चंद्राकर ये लोक गायिका है, इनके काफी सारे गाने प्रचलित हैं छत्तीसगढ़ में। तो सूरजबाई खांडे ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, लज्जित होना का छत्तीसगढ़ी मुहावरा है। लज्जित होना, तो इसका छत्तीसगढ़ी मुहावरा है मुड़ी गड़ियाना। मुड़ी का मतलब होता है सिर। अगला क्वेश्चन है, कोंडा गांव किस लिए प्रसिद्ध है? भाई कोंडा गांव क्यों प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है घड़वा शिल्प के लिए। यहाँ एक घड़वा शिल्पकार हुआ करते थे जयदेव बघेल, जिनका निधन हो चुका है। जयदेव बघेल, इनको काफी बार पूछा भी गया है कि जयदेव बघेल का संबंध कहाँ से है, किस कला से है, तो काफी बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, नगर पंचायत के वार्ड समिति के विषय में क्या सही है? तो नगर पंचायत नगर पंचायत के वार्ड समिति के विषय में क्या सही है ये आपको बताना है। तो भाई नगर पंचायत पहला दिया है, नगर पंचायत की कुछ वार्डों को मिलाकर वार्ड समिति बनाई जाती है, तो ये बिल्कुल सही है। नगर पंचायत के कुछ वार्डों को मिलाकर वार्ड समिति बनाया जाता है। अगला दिया है, इसमें वार्ड से निर्वाचित पार्षद सदस्य होते हैं, मतलब कि जो कुछ वार्डों को मिलाकर वार्ड समिति बनाई जाएगी तो उन वार्डों के निर्वाचित पार्षद सदस्य होते हैं, तो बिल्कुल सही है ये। अगला दिया है, वार्ड में रहने वाले दो व्यक्ति समिति में मनोनीत किए जाते हैं, ये भी सही है। उसके बाद है, वार्ड समिति का अध्यक्ष नगर पंचायत अध्यक्ष द्वारा नामित किया जाता है, तो ये गलत है। देखो जितने भी आंसर मैं ले रहा हूँ cgpsc के मॉडल आंसर के हिसाब से, तो यहाँ आपका उत्तर हो जाएगा एक दो तीन। और जिस तरह से पेपर में जो ऑप्शन थे, कूट वाले ऑप्शन थे, सबको मैंने वैसे के वैसे ही रखे हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारत के संदर्भ में छत्तीसगढ़ किस भू प्राकृतिक प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो भारत के संदर्भ में तो हम लोग पढ़ते हैं ना भारत के संदर्भ में, मतलब जब भारत का हम लोग भूगोल पढ़ते हैं तो प्राकृतिक प्रदेश पढ़ते हैं, उत्तर का मैदान, दक्कन का पठार हम पढ़ते हैं, इस तरह से पढ़ते हैं ना, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश ऐसा पढ़ते हैं। तो हमारा जो छत्तीसगढ़ है ये प्रायद्वीपीय उच्च भूमि के अंतर्गत आता है, जो प्रायद्वीपीय पठार है ना उसके अंतर्गत हमारा छत्तीसगढ़ आता है, प्रायद्वीपीय उच्च भूमि के अंतर्गत, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ के अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित जिलों की संख्या है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, काफी बार घुमा फिरा करके पूछा गया है। हमारे छत्तीसगढ़ में वर्तमान समय में टोटल अट्ठाईस जिले हैं ना, इन अट्ठाईस जिलों में से ऐसे जिले जो कि अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित जिले हैं, कितनी है उनकी संख्या? तो अट्ठारह है। कितनी है? अट्ठारह। बाकी जो दस जिले हैं वो भू आवेष्टित जिले हैं, ये ध्यान रखेंगे। दस जिले भू आवेष्टित जिले हैं, मतलब कि वो चारों तरफ छत्तीसगढ़ के ही जिलों से घिरे हुए हैं, और अट्ठारह जिले ऐसे हैं जो कि दूसरे राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, महानदी का पौराणिक नाम नीलोत्पला बताया गया है। तो महारानी महानदी का पौराणिक नाम नीलोत्पला मिलता है, तो ये कहां पर बताया गया, किस ग्रंथ से मिला है, मतलब किसी ना किसी ग्रंथ में मिला होगा ना। तो इसका आंसर है वायु पुराण। वायु पुराण में पता चलता है कि महानदी को नीलोत्पला कहा गया है, ध्यान रखेंगे। अगला हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के किस लेखक ने शेक्सपियर के नाटक कॉमेडी ऑफ एरर्स का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किया है? तो देखिएगा हमारे छत्तीसगढ़ के ना काफी सारे जो लेखक हैं, नेता हैं, उन्होंने यूरोप के इतिहास को भी लिखा है, काफी कुछ लिखा है। अंग्रेजी साहित्य का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद भी हुआ है। तो शेक्सपियर अपने आप में एक बहुत बड़ा नाम है और इसका एक नाटक है कॉमेडी ऑफ एरर्स, तो इसका छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किसने किया है, काफी इंपॉर्टेंट है। पुरुझुरु के नाम से इसका जो है छत्तीसगढ़ी में अनुवाद हुआ है, पुरुझुरु, मतलब कि ये जो कॉमेडी ऑफ एरर्स है इसका छत्तीसगढ़ी अनुवाद किस नाम से है, पुरुझुरु। तो इसको अनुवादित किया है सुकलाल पांडे ने, ध्यान रखना। यहां पर पंडित सुंदरलाल शर्मा दिया है, वामन राव लाखे दिया है, सुकलाल प्रसाद शुक्ल दिया है, स्वराज्य प्रसाद त्रिवेदी दिया है, लेकिन इन चारों में से नहीं है सुकलाल पांडे, नाम याद रखेंगे सुकलाल पांडे। तो यहां आपका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। अभी जो है चार ऑप्शन देते हैं, ध्यान रखना। अभी जो cgpsc का एग्जाम होता है उसमें चार ऑप्शन होता है, लेकिन 2017 के पहले ऑप्शन पांच हुआ करते थे। तो सुकलाल पांडे आ, मतलब आंसर आपका हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। सुकलाल पांडे ने शेक्सपियर के नाटक कॉमेडी ऑफ एरर्स का छत्तीसगढ़ी में अनुवाद किया है पुरु झुरु नाम से। कभी अगर मिले तो पढ़िएगा जरूर। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में कौशल के शासक का क्या नाम था? तो प्रयाग प्रशस्ति में उल्लेखित है कि जो समुद्रगुप्त है उसने कौशल महाकांतर के शासकों को पराजित किया था। तो कौशल के जिस शासक को समुद्रगुप्त ने पराजित किया, जो कि इसके प्रयाग प्रशस्ति में उल्लेखित है, उस शासक का नाम है महेंद्र। ध्यान रखेंगे महेंद्र। और महाकांतर जो उस समय बस्तर क्षेत्र को कहा जाता था, महाकांतर, ध्यान रखना, तो महाकांतर के शासक को भी पराजित किया और इसका भी उल्लेख हमको कहां से मिलता है? प्रयाग प्रशस्ति से। तो महाकांतर का शासक था व्याघ्र राज, जो कि नलवंशीय शासक था। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, छत्तीसगढ़ के कलचुरी राज्य का प्रमुख लगान अधिकारी का पदनाम क्या था? लगान अधिकारी जो लगान वगैरह वसूल करने का काम करता था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम होता था महाप्रमात। क्या होता था? महाप्रमात। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करने को बोल रहा है, व्यक्तिगत सत्याग्रह में भाग लेने वाले, और दूसरी तरफ दिया हुआ है स्थान। तो देखते हैं भाई इसमें क्या है। अच्छा ये वाला जो क्वेश्चन है ना, आ, एक मिनट, ठीक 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 ठीक, हाँ, तो आचार्य विनोबा भावे, आचार्य विनोबा भावे की बात करें तो पवनार, पवनार से थे ये आचार्य विनोबा भावे, वहां से इन्होंने नेतृत्व किया। यति यतन लाल जैन, यति यतन लाल जैन, इन्होंने जो है रायपुर से नेतृत्व किया था यति यतन लाल जैन ने। उसके बाद राम गोपाल तिवारी, ये जो है बिलासपुर से नेतृत्व किया था। रत्नाकर झा ने दुर्ग से नेतृत्व किया था। तो यहां पर आपका आंसर बन जाएगा एक, उसके बाद तीन, उसके बाद चार, उसके बाद दो, एक तीन चार दो, ये आपका उत्तर बनेगा। एक तीन चार दो, एक तीन चार दो कहाँ है भैया? एक तीन चार दो, अच्छा ये रहा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है छत्तीसगढ़ राज्य के, अच्छा ये जो है ना, ये जो क्वेश्चन है ये आर्थिक सर्वेक्षण, मतलब उस समय का जो भी आर्थिक सर्वेक्षण हुआ था, या इसको हम लोग करंट अफेयर में भी सम्मिलित कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन जो है आ, मतलब आपको आंसर नहीं बताना है क्योंकि भाई ये पुराना चीज है, लेकिन आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आर्थिक सर्वेक्षण से किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप लोग प्रश्न को ध्यान से देखिएगा और अभी इसको किस तरह से पूछा जा सकता है, बिल्कुल ऐसे ही पूछा जा सकता है अभी भी, लेकिन अभी का डाटा पूछा जाएगा। तो बोल रहा है कि छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में बारहवें पंचवर्षीय योजना में स्थिर मूल्यों पर औसत वार्षिक वृद्धि दर क्या अनुमानित की गई है। तो इस तरह का क्वेश्चन जो है बहुत बनता है, तो आप लोग जो है आर्थिक सर्वेक्षण को पढ़ेंगे तो ऐसे क्वेश्चन को ध्यान में रख करके पढ़िएगा। तो इसका जो आंसर उस समय लिया गया था वो था सात दशमलव तेईस प्रतिशत। ये तो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन प्रश्न आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। आप ध्यान में रखेंगे आर्थिक सर्वेक्षण को पढ़ने के समय कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको आसानी होगी। अगला क्वेश्चन है, ये भी आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित है, काफी पूछा गया है इस तरह के क्वेश्चन। छत्तीसगढ़ राज्य में प्रति व्यक्ति आय, देखो ये काफी इंपॉर्टेंट है, प्रति व्यक्ति आय, छत्तीसगढ़ राज्य में प्रति व्यक्ति आय वर्ष 2011-12 में स्थिर कीमतों पर वर्ष 2016-17 के लिए क्या अनुमानित की गई है। तो आपको जो है यही क्वेश्चन पूछेगा और बोलेगा कि वर्ष 2020-21 या फिर 2019-20 ऐसे पूछ देगा, 2020-21, 2021-22 के लिए क्या अनुमानित की गई है, ऐसे आपको पूछा जा सकता है। तो आप लोग आर्थिक सर्वेक्षण को पढ़ेंगे तो उस समय इन क्वेश्चंस को ध्यान में रखिएगा। इसका आंसर जो है ये लिया गया था, इनमें से कोई नहीं। तो प्रति व्यक्ति आय आपको ध्यान में रखना होगा, ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा। ये भी आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ राज्य में कृषि यांत्रिकीकरण पर सब, सब मिशन योजना कब से क्रियान्वित की जा रही है? तो इसका आंसर लिया गया है 2014-15 ये स। अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में शून्य ब्याज पर कृषि ऋण किसानों को किस वर्ष से दिया जा रहा है? तो हमारे छत्तीसगढ़ में किसानों को जो कृषि ऋण उपलब्ध कराया जाता है, जो एग्रीकल्चर लोन, वो जो है शून्य ब्याज दर पर दिया जाता है, कोई भी उस पर जो है ब्याज नहीं लिया जाता है। तो ये बहुत अच्छी स्कीम है। तो ये 2014-15 से शुरू हुआ था। कब से शुरू हुआ था? 2014-15 से ये शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2016-17 में छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में यांत्रिकी का योगदान क्या अनुमानित किया गया है? तो ये जो है क्वेश्चन बिल्कुल सेम रह सकता है, बस आपको यहां पर जो है 2020-21 देखने को मिल सकता है। तो ध्यान रखना, जब भी आर्थिक सर्वेक्षण पढ़ोगे तो इन प्रश्नों को अपने दिमाग में रखना कि भाई ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस तरह से। तो यहां पर इसका आंसर लिया गया था एक दशमलव पंचानबे। तो वर्ष इसको आपको जो है ना 2016-17 के स्थान पर 2020-21 में छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में यांत्रिकी का उत्पादन क्या अनुमानित किया गया, ऐसे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ में सामुदायिक जल संसाधन स्रोतों के विकास के अंतर्गत वर्ष 2015-16 में कितने वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम का लक्ष्य रखा गया है? तो ये उस समय के हिसाब से है 2015-16, लेकिन आपको जो है अभी के हिसाब से पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर उस समय के हिसाब से 50 लिया गया था। अभी आप लोग देख लीजिएगा कि अभी जो है ना जो हार्वेस्टिंग सिस्टम का क्या लक्ष्य रखा गया है, तो वो देखिएगा। इन सभी क्वेश्चंस को आप लोग पढ़िएगा, जब आर्थिक सर्वेक्षण को पढ़ेंगे, रिवीजन करेंगे तो।
अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ राज्य में किस दलहन का वर्ष 2015-16 में सबसे अधिक उत्पादन हुआ था? तो ये आपको जो है 19-20 का पूछ सकता है, अभी जो मतलब पिछले वर्ष का पूछ सकता है ना, 19-20 या 20-21 का भी पूछ सकता है। जैसे कि ये 2017 का पेपर है तो इसमें 2015-16 का भी पूछ रहा है, तो ऐसे आप लोग ध्यान में रखना, मतलब कि 20-21 या 19-20 से संबंधित चीजें भी पूछी जा सकती है। आर्थिक सर्वेक्षण में आपको ये चीजें देखने को मिल जाएगा। तो दलहन का वर्ष 2015-16 में सबसे अधिक उत्पादन हुआ था, तो इसका आंसर लिया गया है चना। तो उस समय चना का अधिक उत्पादन हुआ था। तो अभी के हिसाब से आप देखिएगा कि अभी किसका सबसे ज्यादा उत्पादन हुआ है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ राज्य में कोयला का उत्पादन वर्ष 2012-13 से 2015-16 की अवधि में किस वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में घटा है? तो इस तरह से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। एक बार प्रश्न को आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। इसी तरह का क्वेश्चन जो है ना 2020 जो अभी फरवरी 2021 में जो एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था कि छत्तीसगढ़ राज्य में कोयला का उत्पादन वर्ष 2012-13 से लेकर के 2015-16 की अवधि में किस वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में घटा है। तो ये चीज बिल्कुल पूछा जाता है, आप लोग इसको ध्यान जरूर दीजिएगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। तो इसका आंसर लिया गया है 2015-16 उस समय के हिसाब से। तो आपको जो है अभी के हिसाब से इन प्रश्नों को रख करके देखना है और आंसर निकालने की कोशिश करना है। तो आर्थिक सर्वेक्षण पढ़ोगे तो ये क्वेश्चन आपके दिमाग में रहेगा तो आपको जो है आसानी होगी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ राज्य के खनिज उत्पादन का मूल्य अखिल भारत के कुल उत्पादन मूल्य का सबसे अधिक प्रतिशत वर्ष 2012-13 से 2016-17 अक्टूबर तक की अवधि में किस वर्ष रहा है? तो यहां पर यह प्रश्न कर रहा है कि छत्तीसगढ़ राज्य के खनिज उत्पादन का मूल्य, मतलब कि हमारे छत्तीसगढ़ में जितना भी खनिज उत्पादन होता है, जितने भी मूल्य का, तो वो जो है अखिल भारत के कुल उत्पादन मूल्य का सबसे अधिक प्रतिशत वर्ष 2012-13 से 2016-17 के बीच किस वर्ष सबसे अधिक रहा, ये आपको बताना है। मतलब कि उस समय के हिसाब से और अभी के हिसाब से आपको जो है 2016-17 के स्थान पर क्या मिलेगा, 2020-21 ऐसे मिलेगा ना, 2020-21 अक्टूबर नवंबर ऐसा कुछ दे देगा, तो वो आपको लगाना होगा। तो यहां पर इसका आंसर लिया गया है 2013-14, मतलब 2013-14 में अधिक प्रतिशत रहा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, छत्तीसगढ़ में अपेरल, ये पता नहीं क्या चीज है, छत्तीसगढ़ में अपेरल ट्रेनिंग एवं डिजाइनिंग सेंटर कहां स्थापित नहीं किया गया है? तो ये उस समय का करंट अफेयर का क्वेश्चन था। तो इस तरह के करंट अफेयर की चीजें पूछी जाती है। बिलासपुर इसका आंसर लिया हुआ था। तो आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि भाई किस तरह के करंट अफेयर, किस तरह से आर्थिक सर्वेक्षण से क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देश का पहला योग आयोग किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो देखिएगा हमारा जो हमारे जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने योग दिवस शुरू किया, तो उसके बाद जो है योग को लेकर के काफी कुछ हुआ। तो हमारे छत्तीसगढ़ में ना योग आयोग गठित किया गया, जो कि देश में पहला राज्य है। मतलब कि देश का पहला योग आयोग हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में स्थापित हुआ है, ध्यान रखेंगे इस चीज को। अगला क्वेश्चन है बारहवें पंचवर्षीय योजना। अच्छा, एक चीज मैं बता दूं, अब तो ये जो पंचवर्षीय योजना है इसको समाप्त कर दिया गया है, तो इसके स्थान पर दूसरा कुछ पूछेगा इसी टाइप से। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। बारहवें पंचवर्षीय योजना में छत्तीसगढ़ के लिए उद्योग का औसत वार्षिक वृद्धि दर स्थिर कीमतों पर क्या लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो देखो स्थिर कीमत, स्थिर कीमत आपको ध्यान रखना होगा, काफी पूछा जाता है। आर्थिक सर्वेक्षण आप पढ़ोगे तो बार बार आपको देखने को मिलेगा स्थिर कीमतों पर वृद्धि दर, घाटा दर, इस तरह से काफी कुछ देखने को मिलेगा। तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान रखना। इसका आंसर जो है द लिया गया था, मतलब कि सात दशमलव पांच प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है पंचायती राज से संबंधित प्रश्न है, तो ध्यान से इसको सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। यदि जिला पंचायत का अध्यक्ष निलंबित हो जाए तो क्या होगा? अगर जिला पंचायत का अध्यक्ष निलंबित हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या होगा, यह आपको बताना है। इस तरह से अपना जो पंचायती राज है, नगर नग, नगरीय निकाय है, उससे संबंधित प्रश्न बनते हैं। तो पहला दिया है जिला पंचायत का उपाध्यक्ष, ये उपाध्यक्ष है, माफी चाहूंगा, जिला पंचायत का उपाध्यक्ष कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। अगला दिया है जिला पंचायत का उपाध्यक्ष अध्यक्ष बन जाएगा, नहीं, ऐसा भी नहीं होगा। अध्यक्ष का पद रिक्त रहेगा, क्यों रिक्त रहेगा, नहीं रहेगा, ये भी गलत है। अगला दिया है सदस्यगण स्थानापन्न अध्यक्ष का निर्वाचन करेंगे, ये बिल्कुल सही है। जब तक नए अध्यक्ष का चयन नहीं हो जाता, नए अध्यक्ष का चुनाव नहीं हो जाता, तब तक जो है जिला पंचायत के जो सदस्य हैं वो स्थानापन्न अध्यक्ष का निर्वाचन करेंगे। तो आंसर हो जाएगा द। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, ये भी जो है नगरीय निकायों से संबंधित है। तो क्वेश्चन दिया हुआ है नगर पालिका की अवधि के विषय में सही क्या है। नगर पालिका की अवधि मतलब नगर पालिका का जो कार्यकाल है उसका अवधि कितने समय तक का है, तो उसको लेकर के क्या सही है ये आपको बताना है। सही क्या है ये आपको बताना है। तो पहला दिया है नगर पालिका नगर पालिका की अवधि की गणना निर्वाचन परिणाम की घोषणा की तिथि से की जाती है। तो नहीं, ये ये गलत है। निर्वाचन परिणाम मतलब कि जब परिणाम निकलेगा ना, जब रिजल्ट आएगा, तो वहां से उनके अवधि की गणना आरंभ नहीं होती है, चाहे वो नगर पालिका हो, नगर निगम हो, चाहे वो ग्राम पंचायत हो। निर्वाचन प्रणाली मतलब कि जब उनका रिजल्ट आएगा उस दिन से गणना आरंभ नहीं होती है, ध्यान रखना। अगला दिया है नगरपालिका की अवधि की गणना प्रथम सम्मेलन की तिथि से की जाती है। ये बिल्कुल सही है। ग्राम पंचायत के लिए भी यही कंडीशन लागू होती है, जिला पंचायत, जनपद पंचायत, उनके लिए भी यही कंडीशन लागू होती है कि जब उनकी प्रथम सम्मेलन होगा तो उस तिथि से अवधि की गणना आरंभ की जाती है, ध्यान रखना। तो नगरपालिका की अवधि की गणना प्रथम सम्मेलन की तिथि से की जाती है। अगला दिया है नगरपालिका की अवधि पांच वर्ष होती है, बिल्कुल सही है। देखो जो नगरपालिका की अवधि मतलब जो नगरपालिका का जो प्रथम सम्मेलन है वो जिस तिथि को आरंभ होगा उस तिथि से लेकर के आने वाले पांच वर्षों तक उसका जो है कार्यकाल होगा। भले ही उसका जो गठन है कितने ही समय पहले हो चुका हो, लेकिन गणना जो है प्रथम सम्मेलन की तिथि से आरंभ होगा और ये टोटल पांच वर्ष इनका कार्यकाल होगा। तो दूसरा सही है, तीसरा सही है। चौथा देख लेते हैं, यदि नगरपालिका दो वर्ष में विघटित कर दी गई तो नई नगरपालिका तीन वर्ष की अवधि के लिए गठित की जाएगी। आ, ये ये सही है, ये भी सही है। देखो क्या होता है, नगर पालिका हो, नगर पंचायत हो, ग्राम पंचायत हो, नगर पालिका हो, तो इसमें क्या होता है कि मान लो कि आ, चाहे नगर पालिका हो, ग्राम पंचायत हो, वो गठित हो गई और दो वर्ष बाद, एक वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद विघटित हो गई। अब ऐसी दशा में जो नई नगर पालिका, नई ग्राम पंचायत गठित होगी, वो पांच वर्ष में, पांच वर्ष पूरा होने में जितना भी समय बचा हुआ होगा उतने समय तक कार्य करेगी। जैसे कि यहां पर कंडीशन दिया है कि यदि नगर पालिका दो वर्ष में विघटित कर दी गई तो नई नगर पालिका तीन वर्ष की अवधि के लिए गठित की जाएगी। मतलब उसका जो अवधि की गणना है वो यहीं से आरंभ होगा, ये जो प्रथम सम्मेलन की तिथि है वहीं से आरंभ होगा और जितना भी समय बचा रहेगा उतने समय के लिए वो काम करेगी नई नगर पालिका, चाहे वो ग्राम पंचायत हो, ग्राम पंचायत के लिए भी यही कंडीशन लागू होता है। तो यहाँ चौथा जो है सही है। अगला दिया है यदि नगर पालिका दो वर्ष में विघटित कर दी गई तो नई नगर पालिका पांच वर्ष की अवधि के लिए गठित की जाएगी। तो नहीं भाई, ये गलत है, अभी मैंने बताया ना, ये गलत है। जितना भी समय बचा रहेगा उतने समय के लिए कार्य करेगी। तो यहाँ पर दो सही है, तीन सही है, चार सही है। एक बार मैं इसको क्लीन कर लेता हूं, अब बताते हैं। दूसरा वाला सही है, तीसरा सही है, चौथा सही है, बाकी ये गलत है, पहला और पांचवा भी गलत है। तो क्या सही है, नगरपालिका की अवधि की गणना प्रथम सम्मेलन की तिथि से की जाती है। तो ध्यान रखना, नगरपालिका की अवधि पांच वर्ष होती है। यदि नगरपालिका दो वर्ष में विघटित कर दी गई तो नई नगरपालिका तीन वर्ष की अवधि के लिए गठित की जाएगी, मतलब बचे हुए समय के लिए गठित की जाएगी। तो दो तीन चार यहाँ आपका सही है, तो ये आपका आंसर होगा दो तीन चार, मतलब ब।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी ग्राम पंचायत से संबंधित प्रश्न है। अगर मैं कहूँ ना तो 2017 का जो पेपर था थोड़ा सा मुझको कठिन लगा, क्योंकि इसमें आर्थिक सर्वेक्षण और पंचायती राज नगरीय निकाय से क्वेश्चन थोड़े ज्यादा थे। आप लोग बताइएगा आप लोगों को कितना टफ लगा। तो क्वेश्चन देखते हैं, ग्राम पंचायत का सरपंच कब अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया जाता है? ग्राम पंचायत का सरपंच कब अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया जाता है? ये जो है छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानबे की धारा तेरह के अनुसार आपको बताना है। तो देखिएगा यहां पर जो दिया गया है ना, मतलब ग्राम पंचायत का सरपंच कब अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाएगा, तो जब सरपंच का चुनाव लंबित हो। मान लो सरपंच का चुनाव किसी भी कारण से लंबे समय तक लंबित है, तो ऐसी दशा में हमारे छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानबे की धारा तेरह के अनुसार सरपंच का चुनाव जो है अप्रत्यक्ष रूप से हो सकता है। तो ध्यान रखना जब सरपंच का चुनाव लंबित हो। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि एक पार्षद विधि व्यवसायी होते हुए आ, किसी अन्य व्यक्ति की ओर से नगरपालिका परिषद के विरुद्ध कार्य करता है तो क्या होगा? मतलब कि मान लो नगर पालिका है या नगर निगम है, नगर पंचायत है, वहां का कोई पार्षद, किसी भी वार्ड का कोई भी पार्षद जो है विधि व्यवसायी है, मतलब कि वकील वगैरह है, अब वो जो है किसी दूसरे व्यक्ति की ओर से नगर पालिका परिषद के विरुद्ध कार्य करता है, मतलब उसके विरुद्ध कुछ करता है, केस करता है, कुछ भी करे किसी दूसरे व्यक्ति की ओर से, तो ऐसी दशा में क्या होगा ये आपको बताना है। तो यहां पर क्या होगा भाई, जो कलेक्टर है सीधा उसको पद से हटा देगा। देखो पहली बात जो भाई पार्षद बन गया तो वो जो है दूसरा काम नहीं कर सकता, वो जो है दूसरा काम नहीं कर सकता, और वो जो है सीधा मतलब नगरपालिका परिषद के विरुद्ध कार्य कर रहा है, भले दूसरे व्यक्ति की ओर से कर रहा हो, दूसरे व्यक्ति के नाम से कर रहा हो, ऐसा करने का उसको अधिकार नहीं है। ऐसा अगर वह करता है तो कलेक्टर उसको उसके पद से हटा देगा। तो ध्यान रखना। यहां पर जैसे ऑप्शन में दिया है पार्षद एक विधि व्यवसायी के रूप में कार्य कर सकता है, तो नहीं, ऐसा नहीं है। पार्षद अपने पद पर बना रहेगा, नहीं, उसको हटाया जाएगा। यह पार्षद का विशेषाधिकार है, तो भाई ऐसा कोई विशेषाधिकार नहीं होता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, छत्तीसगढ़ में मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा का कटाव बिंदु है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें ना तो सूरजपुर को आंसर हम लोग ले सकते हैं, आ, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा जो है ना दिक्कत है, इसको जो है cgpsc ने शायद विलोपित कर दिया था, क्योंकि कोरिया भी आंसर है। आर्थिक सर्वेक्षण के हिसाब से कोरिया में जो है भारतीय मानक समय रेखा और कर्क रेखा आपस में एक दूसरे को काटते हैं, लेकिन वहीं जो छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग है उसके हिसाब से सूरजपुर में कर्क रेखा और मानक समय रेखा एक दूसरे को काटते हैं। यहाँ हम लोग जो है सूरजपुर आंसर ले सकते हैं, लेकिन कोरिया होता तो गड़बड़ हो जाता। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में मानव विकास सूचकांक सर्वाधिक है? ये उस समय के हिसाब से, मतलब कि 2017 के हिसाब से कोरबा को आंसर लिया गया था। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, किस राज्य की उत्तरी सीमा छत्तीसगढ़ राज्य की दक्षिणी सीमा को निर्धारित करती है? मतलब देखो इसको ध्यान से पढ़िएगा, बड़ा ही सिंपल चीज है, मतलब साधारण सा चीज है, लेकिन इसको जो है थोड़ा सा घुमा दिया है। मतलब कि आपको बताना है कि आ, आ, हमारे छत्तीसगढ़ की दक्षिणी सीमा को कौन सा राज्य स्पर्श करता है, ये आपको बताना है। तो देखो क्या बोल रहा है कि किस राज्य की उत्तरी सीमा छत्तीसगढ़ राज्य की दक्षिणी सीमा को निर्धारित करती है। तो देखो जो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश का जो दक्षिणी भाग है, उत्तर प्रदेश का जो दक्षिणी भाग है वो हमारे छत्तीसगढ़ के उत्तरी भाग को स्पर्श करता है। तो ध्यान, तो यहां पर ये आंसर नहीं होगा उत्तर प्रदेश, क्योंकि उत्तर प्रदेश का दक्षिणी भाग हमारे छत्तीसगढ़ के उत्तरी भाग को स्पर्श कर रहा है, जबकि यहां बोल रहा है कि छत्तीसगढ़ की दक्षिणी सीमा को निर्धारित करता हो। उड़ीसा की अगर हम लोग बात करें तो उड़ीसा जो है हमारे छत्तीसगढ़ के पूर्वी सीमा को निर्धारित करता है और उड़ीसा का पश्चिमी सीमा हमारे छत्तीसगढ़ के पूर्वी सीमा को निर्धारित करता है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो भाई यही अपना आंसर होगा, क्योंकि ये जो है छत्तीसगढ़ के दक्षिण में स्थित है। छत्तीसगढ़ का जो दक्षिणी सीमा है उसको आंध्र प्रदेश का उत्तरी सीमा निर्धारित करता है। आंध्र प्रदेश का ये वाला भाग उत्तरी सीमा होगा, छत्तीसगढ़ का ये वाला भाग दक्षिण होगा। तेलंगाना जो है थोड़ा सा दक्षिण पश्चिम में आ जाता है, झारखंड जो है उत्तर पूर्व में आ जाता है। तो आंसर आपका हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो इस तरह का, इस तरह मतलब बिल्कुल साधारण सा क्वेश्चन है जिसको घुमा दिया है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, किस जिले में सीता लेखनी पहाड़ स्थित है? तो भाई यहाँ पर सूरजपुर जिले में सीता लेखनी पहाड़ स्थित है, इंपॉर्टेंट है ये चीज। अगला क्वेश्चन है, रायपुर संभाग की विशेष पिछड़ी जनजाति कौन सी है? तो बिंझवार तो पिछड़ी नहीं है, कंवर भी नहीं है, हलबा भी नहीं है, कमार जो है विशेष पिछड़ी जनजाति के अंतर्गत आती है, जो कि रायपुर संभाग में निवास करती है। अगला क्वेश्चन है, सूची मतलब सुमेलित करना है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक में ना छत्तीसगढ़ के ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट दिया हुआ है और सूची दो में उनके समय की प्रमुख घटना। ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट मतलब जो ब्रिटिश अधीक्षक थे ना 1818 से लेकर के 1830 के मध्य। तो भाई कैप्टन एडमंड ये हमारे छत्तीसगढ़ में नियुक्त होने वाले सबसे पहला ब्रिटिश अधीक्षक था या फिर ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट था। इसके समय में कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटित हुई? तो डोंगरगढ़ जमींदारी में विद्रोह हुआ था। इसके समय में डोंगरगढ़ जमींदारी में विद्रोह हुआ था इसके टाइम पर, मतलब कि ए का हो जाएगा दो। उसके बाद दिया हुआ है कर्नल एगन्यू, इसके समय की महत्वपूर्ण घटना रतनपुर से रायपुर राजधानी परिवर्तन, तो बी का हो जाएगा एक। उसके बाद दिया हुआ है मिस्टर सैंडिस, इसके समय में क्या हुआ था? मिस्टर सैंडिस के समय में बस्तर और करौंद जमींदारियों में विवाद हो गया था, बस्तर और करौंद जमींदारियों के बीच विवाद हो गया था। तो सी का हो जाएगा चार। उसके बाद डी दिया है मिस्टर क्राफर्ड, ये जो है सबसे आखिरी ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट था, तो इसके समय की घटना है ब्रिटिश संरक्षण की समाप्ति। दरअसल हुआ यह था कि इसी के काल में मिस्टर क्राफर्ड के समय जो नागपुर का भोसला शासक था उसको सत्ता हस्तांतरित कर दिया गया था रघुजी तृतीय को। तो डी का हो जाएगा एक। तो दो तीन, एक मिनट एक मिनट, सॉरी यहाँ तीन होगा, माफी चाहूंगा, दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, ये आपका आंसर होगा, दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, कहाँ गया ये, दो एक चार तीन। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, रत्नाकर झा किस स्थान के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे? तो भाई जो रत्नाकर झा थे ना, इनका संबंध था दुर्ग से, तो यहाँ तो दुर्ग दिया नहीं है, मतलब आपका आंसर है ये, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित है? तो इनमें से कौन सी जोड़ी सुमेलित है यह आपको बताना है, संगठन एवं व्यक्ति। अब यहाँ पर ना ये वाला जो क्वेश्चन है ये विलोपित हो गया था, अब मुझको जो है तुरंत वीडियो रिकॉर्ड करना था तो मैं ज़्यादा इसको सर्च नहीं कर पाया। आप लोगों के लिए मतलब एक तरह से होमवर्क है, आप लोग इसको खोजिएगा, क्या सही है देखिएगा, बताइएगा मुझे। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य के ये भी जो है आर्थिक सर्वेक्षण वाला क्वेश्चन है, तो देख लेते हैं क्वेश्चन किस तरह का है। छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में स्थिर कीमतों पर वर्ष 2011-13, ये 12 होना चाहिए था, 2011-12 से या फिर 12-13 होना चाहिए था, खैर जो भी हो, 2016-17 की अवधि में सेवा क्षेत्रों के योगदान की प्रवृत्ति क्या थी? तो इस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, इसमें बस आपको जो है ये जो सन है ये अलग देखने को मिलेगा, मतलब कि 2020-21 इसके स्थान पर होगा। तो अभी का जो आर्थिक सर्वेक्षण है मतलब जो इस साल का, तो उसको आप लोग जब पढ़ोगे ना तो क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है उसके लिए आपको अच्छा खासा आइडिया होगा। तो ऐसे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, घटने की, बढ़ने की, स्थिर रहने की, उतार चढ़ाव की। तो यहां पर आंसर जो है उतार चढ़ाव वाला ये था, मतलब कि उस समय जो घरेलू उत्पाद है, मतलब छत्तीसगढ़ राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में स्थिर कीमतों पर जो सेवा क्षेत्रों का जो योगदान था उसकी प्रवृत्ति उतार चढ़ाव वाली थी। तो यहाँ पर जो है सेवा क्षेत्र के स्थान पर उद्योग क्षेत्र पूछा जा सकता है, कृषि क्षेत्र पूछा जा सकता है कि इसकी प्रवृत्ति कैसी थी अभी हाल के वर्षों में। तो मतलब चेंज हो जाएगा लेकिन चीज वही रहेगा, मतलब कि जो तरीका है वही रहेगा, बस थोड़ा सा डाटा जो है बदल जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अंतर्गत सूक्ष्म श्रेणी के उद्योग व्यवसाय व सेवा हेतु बैंकों से कितना ऋण राशि किशोर व्यवसाय के लिए प्राप्त हो सकता है? तो देखिएगा जो भारत सरकार है उसके तरफ से जो है ना तीन प्रकार की ऋण योजना शुरू की गई थी। पहला था शिशु ऋण, जिसमें पचास हजार तक का ऋण मिल सकता है शिशु ऋण में। उसके बाद था किशोर, किशोर ऋण, जो यहाँ पर पूछा गया है ना किशोर ऋण, तो किशोर ऋण में ना आ, इसमें किशोर ऋण में ना पचास हजार से पांच लाख तक का ऋण आपको मिल सकता है। किशोर ऋण में पचास हजार से पांच लाख तक का ऋण आपको प्राप्त हो सकता है, ध्यान रखेंगे पचास हजार से पांच लाख। इसके बाद था तरुण, तरुण ऋण। तरुण ऋण में क्या होता है, इसमें पांच लाख से दस लाख तक का ऋण मिल सकता है तरुण ऋण में। तो यहां इसका आंसर हो जाएगा पचास हजार से अधिक एवं पांच लाख तक किशोर ऋण में। ये उस समय का करंट अफेयर वाला क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, ये क्या है, ये भी मतलब उस समय का जो आर्थिक सर्वेक्षण है, करंट अफेयर है, उससे संबंधित क्वेश्चन है। छत्तीसगढ़ राज्य के वर्ष 2016-17, अभी 2020-21 हो जाएगा, तो 16-17 के बजट में राज्य के कुल कर राजस्व के प्रत्यक्ष कर का हिस्सा क्या है? तो अभी का आपको पूछ सकता है ना, 2020-21 के बजट के बजट में राज्य के कुल कर राजस्व में प्रत्यक्ष कर का हिस्सा क्या है। तो आप लोग अभी आर्थिक सर्वेक्षण पढ़ेंगे तो ऐसे क्वेश्चन को ध्यान में जरूर रखिएगा। तो उस समय इसका आंसर जो है ये लिया गया था इकतीस दशमलव चौवालीस। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, सुनिश्चित सिंचाई क्षेत्र विस्तार योजना में किसे शामिल नहीं किया गया है? तो सुनिश्चित सिंचाई क्षेत्र विस्तार योजना, तो इसमें एनिकेट को शामिल नहीं किया गया था उस समय के हिसाब से। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना में किसे शामिल नहीं किया गया है? राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, तो राष्ट्रीय कृषि विकास योजना में किसको शामिल नहीं किया गया है? तो कृषि अभियांत्रिकी को शामिल नहीं किया गया है, ये 2017 के हिसाब से। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ राज्य मंडी बोर्ड अपनी सकल आय का कितना प्रतिशत प्रतिवर्ष कृषक कल्याण कोष में जमा करता है? ये अच्छा क्वेश्चन हो सकता है, आप लोग इसको जो है देखिएगा कि अभी इसमें क्या स्थिति है, मतलब कि अभी कितना डोनेट करता है। तो इसमें जो है ना उस समय के हिसाब से आंसर जो है ये था, तो आप लोग मतलब इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग अभी देखिएगा कि जो छत्तीसगढ़ राज्य मंडी बोर्ड है अपनी सकल आय का कितना प्रतिशत प्रतिवर्ष कृषक कल्याण कोष में जमा करता है। तो अभी आप लोग चेक करिएगा इसको। आप लोग ना इन क्वेश्चंस को ढूंढने जाओगे तो आपको इनसे मिलता जुलता काफी कुछ देखने को मिलेगा जो कि आपके लिए काफी काम आ सकता है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, छत्तीसगढ़ में पीपीपी मॉडल पर कौन सी पार्क की स्थापना नहीं की जा सकती? तो यहां पर लघु वनोपज आधारित पार्क ये जो है स्थापित नहीं किया जा सकता है, ये जो cgpsc के मॉडल आंसर के हिसाब से।
अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, नक्सल प्रभावित जिले के बच्चों को आईआईटी, जेईई, नीट, पीईटी एवं क्लेट की प्रतियोगी परीक्षाओं में विशेष कोचिंग सुविधा देने के लिए छत्तीसगढ़ में कितने प्रयास आवासीय विद्यालय संचालित हैं? तो ये जो है 2017 तक ना टोटल सात थे, अभी कितने हुए हैं आप लोग सर्च करिएगा। और अभी जो है ना काफी कुछ नई नई चीजें भी इसमें सम्मिलित की गई है, तो आपको ये सारा कुछ देखना होगा खुद से। खुद से ना आप कुछ कुछ चीजें करेंगे ना तो आप लोग एक चीज खोजने जाएंगे आपको दस चीज मिल जाएगा, तो आपको वो आपके दिमाग में बैठ भी जाएगा। तो इसको खोजिएगा जरूर कि अभी कितने प्रयास आवासीय विद्यालय संचालित हैं छत्तीसगढ़ में। अगला क्वेश्चन दिया है, छत्तीसगढ़ में कौशल विकास योजना किस वर्ष से लागू है? कौशल विकास योजना तो ये किस वर्ष से लागू है भाई? तो ये जो है 2013 से लागू है कौशल विकास योजना। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, छत्तीसगढ़ में तेंदुपत्ता बोनस तिहार 2017 कब मनाया गया? तो ये जो है ना डॉक्टर रमन सिंह जब मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो उस समय में इस तरह से बोनस तिहार, चाउर तिहार, इस टाइप का चीजें जो है मनाया जाता था। तो ये जो है ना इसका आंसर लिया है 2 दिसंबर से 11 दिसंबर 2017। तो अभी आप लोग जो है ना जो हमारे छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा इस तरह के जो भी कार्यक्रम किए जा रहे हैं वो कब से आरंभ हुआ, कितने दिन चला, क्या कुछ हुआ, तो उन चीजों को आप लोग देखिएगा, वो पूछा जा सकता है, ध्यान रखेंगे इस चीज को। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं 50वां क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में आईआईटी में प्रवेशित विद्यार्थियों को प्रतिवर्ष कितनी राशि की सहायता दी जाती है? तो भाई हमारे छत्तीसगढ़ में जो आईआईटी है ना, तो उसमें जो विद्यार्थी पढ़ते हैं उनको कितनी राशि आ, की सहायता दी जाती है? तो मैं थोड़ा सा ब्रेक लेना चाहूंगा बीच में। हाँ, तो जो आईआईटी है उसमें जो भी छात्र पढ़ते हैं तो उनको कितनी सहायता राशि दी जाती है? तो इसका जो आंसर cgpsc ने लिया है चालीस हजार लिया है, मतलब चालीस हजार रुपये की सहायता की जाती है। तो पता नहीं इतनी राशि दी जाती थी या नहीं, मुझे नहीं मालूम। आप लोग इसको सर्च करिए कि अभी अगर दिया जाता है तो कितना दिया जाता है और क्या सुविधाएं दी जाती है, ये बताइएगा कमेंट करके। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको, आपने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए और इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन आर्थिक सर्वेक्षण से थे, करंट अफेयर से थे, उनसे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आर्थिक सर्वेक्षण, करंट अफेयर से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण जब आप पढ़ोगे तो ये क्वेश्चन आपके ध्यान में रहेंगे, तो आप खुद से बना सकते हैं कि भाई हाँ, यहाँ से जो है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाकी आप लोग वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से सब्सक्राइब करिएगा। और 2020, 2019 और 2018 में cgpsc प्रीलिम्स में छत्तीसगढ़ से जितने क्वेश्चन पूछे गए थे उन पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उनको भी जरूर से देखिएगा। इसके अलावा हमारे चैनल में रोज सुबह सात बजे छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्न पर हम लोग डिटेल उसको एक्सप्लेन करता हूं मैं, तो उसको आप लोग ज़रूर से देखिएगा, वो आपके लिए काफ़ी हेल्प हो सकता है। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।